Welcome back to my channel StudyTalks Friends आज हम पढ़ेंगे Moria Periods के बारे में Lucent DK की बुक में से कुछ नोट्स पनाए हैं जो कि मैं हर बार बनाती हूँ और ये आज का टापिक है Moria Periods तो आए इस्टार्ट करते हैं और अगर आप मेरे चैनल पर फर्स टाइम आए तो प्लेज इसको पहले सब्सक्राइब कर लीजिए उसके बाद में आप इस वीडियो को पूरा कंप्लेटली देखे बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है तो आए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम सोर्स देखते हैं और माटीरियल्स मिले हैं तो लिटरली सोर्स में कॉटलिया की अर्शास्त्र मिला है कॉटलिया एक राइटर है मैकस्थनी जिंडिका मिली है विशाका दत्तम हुद्रकाश कशाशा और पुरान्स मिले हैं बुद्धिस का लिटरेचर उन सबसे हमें मोरे हिस्ट्री के बारे में आर्क्लाजिकल सोर्स में अशोका एडिक्स अशोका के जो पत्थर पे जो शिलालेक हैं जासे की मिंस रॉक्स पह लिखवाए गए पिलर्स पह जैवыми उन से उसके बारे में उसके जो परिंसिपल्स अच्छीब्स व्याम पता लगा गया है और इन स्क्रिप्स चों में लिए हैं रुदु दमन और शोग अगारा कि अलेज एक प्रकरती है और यह भी डेमेंट्स करता है रीजन के ऊपर कि कहीं नौर्थ-ईस रीजन में लग है और वेस्ट में लग है चीक है, material remains चो मिले है, wooden plates, black polish wear, silver and copper punch mark, coin found in kumhara, चीक है, other inscripts चो मिली है, जुनागड में rock inscript मिले है, शोहगारा copper plates inscripts and महास्तन inscripts, बोगारा, then हमें जो आशोक के जो उन्होंने एडिक्स लिखवाये थे, यानि पिलर्स पे और केव्स पे and and rocks पुछ एडिक्स लिखवाये हैं, उसके बारे में 14 major edicts मिले हैं, rocks के, जो की इजिन जगाओ पर मिले हैं, found it, and two killing के rocks edicts हैं, जो की उन्हें अपने war में जीते थे, डॉली एंट उसाली जोगाडा, and minor rocks edicts हैं, ये सब हैं इसमें, बंबारा बैरत रॉक एडिक्स हैं, ये राजिस्थान में मिला है, पिलर edicts 7 edicts हैं, मेरत देली, तुपारा डेली, अलाबाद, रामपुरा, और, के वेडिक्स जो हैं, ये पिलर हैं, तीनों, और के वेडिक्स तीन, बंबारा के वेडिक्स, जो की बिहार में मिला हैं, अब हम देखते हैं, origin of the morayas, प्राण, प्राण, डेस्क्राइब, ऑधाएं, देखते हैं, जो प्राण हैं, वो उनमें इनको, रेसक्राइब, यह डिसक्राइब कहा हैं, मुद्रास शाशा विशाकतता ने इसको कुलहिन, means low caste, लोग जो होते हैं, उनको as a use term use किये गई है, मौरियास के लिए, and the classical writer says, a man of humble origin, classical writers के द्वारा इनको humble man बोला गया है, and in other conclusion में जो निकला है, कि ये एक मौरिया ट्राइब से related थे, जो की low caste से ब्लाउंग करते थे, चीक है, and मौरिया का administrations क्या था, central administration, municipal administration, and army कैसी थी, तो central administration का administration जो work करता था, उसमें जो king था, king के कुछ elements थे, जिन पर क्या according वो work करता था, seven elements थे, तो उस पर कोई deeply question नहीं आएगा, कि ये भी आ सकता, बस कि, कितने elements थे, या फिर कितने administration कितने होते थे, central, municipals, चीक है, दो, अब दो, उसमें, दो मंत्री परिशत जो थे, उसमें, कौन-कौन था, the king was assisted by a मंत्री परिशत, including, सैनपती, पोहिट्स, युवराज, तीक है, और municipal administration में जो होता था, a full chapter of rules, magalak that contains a maintenance of law and orders, and magistrates में six committees और five members थी, जिसके according work होता था, और जो हो, उस time की, जो मौरियर्स period की आर्मी थी, बहुत strict rule features थे, उनके अपनी huge आर्मी को maintain करने के, और मौरियर्स period में, जो तू टाइप्स के, वो थी activities जो होती थी, जिसमें detectives थे, stationary and vendering, और जो time की economy थी, economy जो control की जाती थी, state के द्वारा की जाती थी, और उसमें जो state work करता था, tax collection का, water tax का, tolls का, यह सब society में क्या था, कि modern society, basically seven classes में divided थी, philosopher, farmer, soldiers, hud, man, aristans, magistrate and counselors, और जो moments थी, उनको ज़्यादा high positions मिलती थी, freedom मिलती थी, तो friends, यहीं यहीं मेरी आज की वीडियो, अगर आपको पसंद आए, please like करें, share करें, comment करके बताएं, और में जोन को subscribe करें, thank you,